देखिए, वो चार सौ पार की बात कर रहे हैं, ऐसा तो सरकार इनकी बिल्कुल नहीं बननी चाहिए और ना बनेगी। लेकिन अगर इधर उधर करके बन भी जाती है तो चार सौ पार की जो ये बात कर रहे हैं ना, सरसों तेल का दाम चार सौ पार होगा।
अच्छा।
हाँ, डीजल पेट्रोल का दाम चार सौ पार होगा, चीनी का दाम चार सौ पार होगा, अन्य खाने की सामग्रियों का दाम चार सौ पार होगा।
हम जय श्री राम पहले बोलना चाहेंगे।
हाँ बोलिए।
और इस देश को पहले हम खुल के बोलेंगे, हंड्रेड परसेंट मोदी जी है और यहाँ पर हमेशा मोदी जी रहेंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, एकदम।
रहेंगे मोदी
हम अभी अयोध्या से आ रहे हैं, ठीक है, और यूपी में पूरा बदलाव के साथ देश जुनून में जो देखे हैं ना, वो पूरा है, क्वालिटीज है, वो लीडरशिप है, वो किंग है, पावर है, इंडिया का जान आसान है।
मोदी जी की जहाँ तक की बात है, मोदी जी ने कहा था हम फकीर है, झोला उठाएंगे कब चल देंगे इसका कोई गारंटी नहीं है। ये पक्का हंड्रेड परसेंट लिख के दे रहा है कि दो हज़ार पच्चीस में मोदी जी की सफाई होना जरूरी है।
जो हिंदुस्तान को पहले सोने की चिड़िया कहा जाती थी, आज उस हिंदुस्तान को बेरोजगारों का घोंसला कहा जाता है, समझे?
अच्छा।
सत्तर साल पहले मतलब सोने की चिड़िया था, दस साल में मतलब अथी हो गया, बेरोजगार हो गया, वही कहना चाहते हैं ना आप? हैं? और पहले हम एस पी थे दो हज़ार चौदह से पहले, अभी हम भिखमंगा हो गए। बताइए, ये कोनो बात है? ये कोनो तर्क से बात कीजिए, ठीक है।
congress शासन में जो खरीद के बनाए हैं सब बिक जाएगा इनका।
नहीं नहीं बिकेगा।
जाएगा। ये जो अंग्रेज वाला शासन वाला जो पहने हैं शर्ट पैंट जूता, ये सब बिक जाएगा, सब उतर जाएगा। हाजीपुर वाला केला वाला पत्ता लपेटे पड़ जाएगा, समझे? दुर्भाग्य से अगर दो हज़ार चौबीस में सरकार बनता है ना, तो हाजीपुर में केला का पत्ता भी कम पड़ जाएगा। इतना महंगाई, इतना सीमा चरण पे हो जाएगा। दस साल से गारंटी सुनते सुनते देखिए देखिए कान में जख्म हो गया, कान में जख्म हो गया जुमलाबाजी सुनते सुनते। दस साल से सुने हैं। पी एम से डॉक्टर स्वास्थ्य देगा तब ना, खाली मोदी जी खाली जुमला देते हैं, बढ़िया डॉक्टर देगा तब ना।
जैसे डायनासोर लुप्त हो गया ना, उस तरह से विपक्ष भी लुप्त हो जाएगा। किताब में देखना पड़ेगा, भारत में विपक्ष था।
हाथी को हाथी को चड्डी पहनाना, मच्छर को लिपस्टिक लगाना और ऐसे ऐसे वक्त तो समझाना मुमकिन नहीं, नामुमकिन है।
ये बोल रहे हैं ना कि मोदी congress मुक्त हो गया डायनासोर की तरह। एक बात मैं इनको बता देना चाहता हूँ कि जितने कांग्रेसी थे सारे के सारे बीजेपी में जो गए हैं, जिस दिन बीजेपी का तख्ता पलट हुआ, अगर एक दिन मारा पलटी तो congress को तो अभी लुप्त होने में टाइम लगा, बीजेपी को एक रात में मुक्त हो जाएगा पूरा भारत।
एक रात में लुप्त हो जाएगा,
रात में मुक्त हो जाएगा भारत।
जय हिंद, मैं शाह संदली और आप देख रहे हैं पीआरबी। दो हज़ार चौबीस लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं। इसी बीच हम बिहार की राजधानी पटना में मौजूद हैं और लोगों से बातचीत करेंगे। इस बार दो हज़ार चौबीस में क्या कुछ होने वाला है, क्या बदलाव होने जा रहा है या फिर तीसरी बार मोदी जी प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। हमारे साथ बिहार के कई जनता है, सीधे जुड़ेंगे और बातचीत करेंगे। आपको क्या लगता है भाई साहब, जिस तरीके से दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव है, क्या कुछ होने की उम्मीद लग रही है? बदलाव की लहर है या फिर मोदी जी की लहर है?
नहीं नहीं, बदलाव होगा और होना चाहिए।
अच्छा।
निश्चित तौर पर देश में बदलाव होने वाला है और बदलाव की मांग है।
अच्छा।
हाँ, अरे एकदम होगा बदलाव, क्योंकि देखिए देश में महंगाई चरम सीमा पे है, बेरोजगारी चरम सीमा पे है, भ्रष्टाचार भी अब चरम सीमा पे है, देश के युवा परेशान है, किसान परेशान है, नौजवान परेशान है, तो देश में बदलाव होगा।
यानी बदलाव होने वाला है। मोदी जी तो कह रहे हैं अब की बार चार सौ के पार।
देखिए, वो चार सौ पार की बात कर रहे हैं, ऐसा तो सरकार इनकी बिल्कुल नहीं बननी चाहिए और ना बनेगी। लेकिन अगर इधर उधर करके बन भी जाती है तो चार सौ पार की जो ये बात कर रहे हैं ना, सरसों तेल का दाम चार सौ पार होगा।
अच्छा,
हाँ, डीजल पेट्रोल का दाम चार सौ पार होगा, चीनी का दाम चार सौ पार होगा, अन्य खाने की सामग्रियों का दाम चार सौ पार होगा।
आप कह रहे हैं कि बदलाव होगा, लोग तो कह रहे हैं कि मोदी जी की पूरा गारंटी चल रही है पूरे देश में।
मोदी जी मोदी जी यशोदा बहन को गारंटी दे पाए? दे पाए जी? आप लोग बताइए, दे पाए? मोदी जी की गारंटी चल रही है, बोलने से हो जाएगा मोदी मोदी? क्या गारंटी उनका रहा अभी तक जो काम किया है पूरे अच्छे से?
हाँ,
उनकी कौन सी गारंटी पूरी हुई? उन्होंने गारंटी ये भी
कह रहे हैं कि सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं मोदी जी, अच्छे दिन आ गए।
सबका साथ सबका साथ सबका विकास कह रहे हैं। क्या इस देश के किसान उनके साथ में नहीं आते हैं? क्या इस देश के मजदूर उनके साथ में नहीं आते हैं? क्या इस देश के युवा उनके साथ में नहीं आते हैं?
खुल के बोलिए, किसका सपोर्ट करना चाहते हैं, कौन सी पार्टी का आप समर्थन,
हाँ, आप क्या कहना चाह रहे हैं कि बदलाव होना चाहिए?
एकदम होना चाहिए बदलाव।
हम्म,
सबका साथ सबका विकास ये भी एक जुमला है, क्योंकि ना किसी का विकास हुआ ना किसी का साथ दिया उन्होंने।
जुमला है। हाँ
आप बताइए, आप बताइए सही सही, मोदी जी ने किन का साथ दिया?
हाँ,
क्या मणिपुर में जिन हमारी महिलाओं को नग्न करके परेड कराया गया, क्या मोदी जी ने उनका साथ दिया? delhi में आ, delhi में हमारे संघर्ष कर रहे, आंदोलन कर रहे किसानों का साथ उन्होंने दिया। हमने देखा होगा साथियों, कुछ दिनों पहले, रमजान के कुछ दिनों पहले delhi के इंद्रलोक में हमारे कुछ नमाजी मुसलमान भाइयों पर एक नफरत से भरे पुलिस वाले ने लात घुसे बरसाए। क्या उन पर कोई कार्रवाई की मोदी जी ने?
सस्पेंड कर दिया गया उनको तो।
अरे सस्पेंड कर दिया गया, गजब हाल है। इससे क्या होने वाला है? सबका साथ हो रहा है यहाँ, सबका विकास हो रहा है।
अच्छा, फिर बात करते हैं। अच्छा, आपको क्या लग रहा है दो हज़ार चौबीस का लोकसभा_चुनाव है, इस बार मोदी जी आ रहे हैं फिर बदलाव हो रहा है?
हम जय श्री राम पहले बोलना चाहेंगे और इस देश को पहले हम खुल के बोलेंगे, हंड्रेड परसेंट मोदी जी है और यहाँ पर हमेशा मोदी जी रहेंगे, हंड्रेड परसेंट गारंटी है एकदम।
हाँ बोलिए। हाँ, हमेशा रहेंगे मोदी जी।
हम अभी अयोध्या से आ रहे हैं, ठीक है, और यूपी में पूरा बदलाव के साथ देश जुनून में जो देखे हैं ना, वो पूरा है, क्वालिटीज है, वो लीडरशिप है, वो किंग है, पावर है, इंडिया का जान आसान है।
हाँ
हम लोग पिछले साल चौदह पंद्रह साल देख रहे हैं हम लोग जो शासन था और उसकी शासन से और आज की शासन से पूरा जो है ना, पूरा एकदम सत्ता, पूरा एकदम वर्ल्ड पावर ऑफ मोदी है और रहेगा, ओवर कॉन्फिडेंस के साथ।
आप कह रहे हैं कि पंद्रह पंद्रह साल पहले आपने देखा, आपकी उम्र कितनी है?
यस यस, देखिए मेरा उम्र अभी अठारह साल का है, अभी हम बेतिया जिले।
तो अठारह साल, तो आप पंद्रह साल पहले तीन साल के थे, तो आपको शासन के बारे में क्या समझ में आया?
शासन तो बहुत हम हमने देख लिया है, देखने की बात नहीं नहीं भैया, आप रटे हुए सब शब्द बोल रहे हैं और दूसरे की वाणी बात बोल रहे हैं, ठीक है।
क्या रटे हुए, क्या रटा हुआ शब्द बोल रहे हैं?
ये जो है ना, ये जो नॉलेज आप ले रहे हैं ना,
क्या रटा हुआ शब्द बोल रहे हैं? क्या शब्द रटा हुआ,
कह रहे हैं कि मोदी जी देश का शान है।
शान है और
क्या आसान? देखिए देखिए देखिए, प्रधानमंत्री हमारे भी हैं, देश का शान जो है,
एक मिनट एक मिनट, मोदी जी की जहाँ तक की बात है, मोदी जी ने कहा था हम फकीर है, झोला उठाएंगे कब चल देंगे इसका कोई गारंटी नहीं है। ये पक्का हंड्रेड परसेंट लिख के दे रहा है कि दो हज़ार पच्चीस में मोदी जी की सफाई होना जरूरी है।
अच्छा, चौबीस में क्या होगा?
चौबीस में तो सुनिए कि कहाँ है अभी उसका कोई ठाए पता नहीं है। वो दो चार आदमी जो है ना उसको अभी रिलाई करने के लिए तैयारी है। देखिए, सबसे पहला चीज़ सी ए की मुद्दा आप लोग उठा रहे हैं कि सी ए लाना ज़रूरी था या नहीं। देश में जो लोग रह रहा है, क्या अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट आदमी है, अब बीस परसेंट आदमी का नागरिकता अभी भी भारत के अंदर नहीं मिला है। सबसे पहले कि जो देश से आए हुए लोगों को नागरिकता देने की क्या ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है?
ये कहिए मोदी जी आ रहे हैं फिर बदला हो रहा है इस बार?
कुछ नहीं बदलेगा। देखिए, नहीं, कभी नहीं आ सकता।
मोदी जी आएंगे तीसरी बार? अरे कह रहे हैं मोदी जी देश का
नहीं भाई, ये तो ये, इसको मोदी आने की इसको क्या बताइए, मोदी जी ने क्या किया है, कितना पढ़े लिखे आप, कितना साल उम्र है आपका?
आएंगे, एकदम आएंगे। बहुत कुछ किया है।
सुनिए, एजुकेशन की बात जहाँ, सुनिए सुनिए एजुकेशन की बात करते हैं, कितना पढ़े लिखे हैं आप, कितना पढ़े लिखे हैं?
अच्छा, क्या आप यानी किस टीम का सपोर्ट करना चाहते हैं अभी बताइए प्रेजेंट टाइम किसका?
देखिए, प्रेजेंट किसी का टाइम रहा, लेकिन मेरे लिए जो खड़ा रहेगा, सही काम करेगा, उसके ही सपोर्ट में रहेंगे, चाहे rahul gandhi रहे और नरेंद्र मोदी रहे। लेकिन नरेंद्र मोदी युवाओं को सिर्फ ठगा है, कुछ नहीं किया है।
आप क्या कह रहे हैं कि मोदी जी युवाओं को ठगे हैं, ये कह रहे हैं?
हकीकत है, ठगा है। अरे इंटर पास करो जाओ, जलवा करते हो वहाँ फटोरी।
देखिए भैया, हम हम किसी के बात पर बिलीव नहीं करते हैं। हम
युवाओं युवाओं को साफ तौर पे मोदी जी ने सिर्फ युवाओं को ही नहीं, देश की हमारी महिलाओं को, हमारी बहनों को, हर एक युवा को, हर एक किसान को, नौजवान को, बल्कि सबको ठगने का काम किया है।
अच्छा सुनिए, लॉकडाउन में जितना मतलब ये बोल रहे हैं, बेरोजगार हो चाहे जो भी हो, पैसा सब किसी के अकाउंट में पाँच पाँच सौ गया, सब कोई उठाया कि नहीं? और उस समय कहाँ था, युवाओं को ठगा जा रहा था,
सुनिए सुनिए, लॉकडाउन में पाँच सौ रुपया लेकर आपका परिवार चल गया, चला बताइए।
चला कि नहीं चला? नहीं चला। सुनिए पहले, जितना मदद हो सका उतना किया गया, ठीक है।
लॉकडाउन लॉकडाउन में आपने बोला कि लॉकडाउन में पैसा हमको दिया गया, कितना पैसा मिला और कितना पैसा से आप सुरक्षित रहे?
देखिए, हम जहाँ रहेंगे मोदी के भक्त हैं, ठीक है, दिल से करेंगे और दिल से मोदी का सपोर्ट
मोदी के भक्त
देखिए अंधभक्त, देखिए यहाँ
करेंगे। जय हिंदू, जय राष्ट्र, R S एस जवान है।
R S S
Hindu सुनो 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 ना, एक बात बोल रहे हैं, हिंदुत्व की बात आप कर रहे हैं, ठीक है।
देखिए देखिए सुनो भाई, हम जहाँ भी रहेंगे, ठीक है, हम हम मुद्दा से है नहीं, हम मुद्दा से मुद्दा के हम बिल्कुल नहीं है,
आपको क्या लग रहा है बदला होने जा रहा है फिर मोदी जी आ रहे हैं फिर से?
नहीं बदला नहीं होगा, एकदम नहीं होगा।
जी मोदी जी आएंगे तो मोदी जी।
मोदी जी आएंगे फिर से? अच्छा, ये लोग कह रहे हैं सब लोग।
हाँ।
आपको क्या लगता है चाचा, चौबीस का लोकसभा_चुनाव है, क्या कुछ होगा इस बार?
देखिए, हम लोग तो बिहार में मोदी जी को चालीस में उनचालीस दिए, तो कहने का मतलब कि मोदी जी कहते हैं और जो करते नहीं हैं, जो कहते हैं मोदी जी जो करते नहीं हैं, करते तो आज बिहार बेरोजगार नहीं होता।
अच्छा,
बिहार आज दूसरे राज्य पलायन नहीं करता।
delhi में बैठा बैठा बाप आया मोदी आया, इसका कहना है मतलब जो है ना, जो आप सपोर्ट कर रहे हैं, ये सब सब बेफालतू की बातें हम कहना ही नहीं चाहेंगे। हम दिल से मोदी के फैन हैं और फिर से एडिट नहीं है, बेतिया के रहने वाला है भैया, एकदम है, पूरा
तुम कहाँ रहने वाले हो? कहाँ के रहने वाले? बेतिया में तुम्हारा रोजगार है?
क्यों कंपनी है?
क्या कंपनी में मोदी भक्त
नहीं, कंपनी
कंपनी कैसे खुलेगा ये भाई सुनिए,
कंपनी कैसे खुल जाएगा? कैसे खुल जाएगा?
यह कंपनी कैसे खोल देगा? कंपनी रुपया कहाँ से आता है? रुपया बजा कैसे छोड़ देगा? आज रुपया इसका सरकार है तो चल रहा है, और कल होकर उसका सरकार है उसको तरफ ताला लगा देगा, तो पूंजी कहाँ से लगावेगा? आए पूंजी कहाँ से लगावेगा?
अच्छा, आइए और भी लोग हैं, बातचीत करते हैं इधर। क्या लग रहा है भाई साहब, चौबीस का लोकसभा_चुनाव है, इस बार क्या कुछ होगा, बदलाव होगा या मोदी जी आएंगे फिर से?
मोदी जी आएंगे भाई साहब।
मोदी जी आ रहे हैं फिर से। क्यों आपको लग रहा है कि मोदी जी आना चाहिए?
मोदी जी अच्छा विकास करते हैं।
क्या क्या विकास हुआ उनके कार्यकाल?
होता है, जो भी करते हैं आ? करते हैं, अच्छा
काम किए हैं। क्या क्या काम हुआ? क्या विकास हुआ?
पचास रुपए किलो चावल हो गया, वो विकास हुआ ना है। पहले पंद्रह रुपये था।
मोदी जी कह रहे हैं अच्छे दिन आ गए लोगों के,
अब कुछ नहीं आएगा। नहीं, अब नहीं आएगा।
अच्छा, आपको क्या लग रहा है भाई, चौबीस का लोकसभा_चुनाव है, क्या कुछ होगा?
बदलाव होना चाहिए।
बदलाव होना चाहिए। क्यों, मोदी जी के कार्यकाल से खुश नहीं है?
आप भी खुश नहीं होंगे, हम क्या, पूरा पूरा bihar या पूरा हिंदुस्तान खुश नहीं है इसके कार्यकाल से, समझे?
क्या दिक्कत है?
जो हिंदुस्तान को पहले सोने की चिड़िया कहा जाती थी, आज उस हिंदुस्तान को बेरोजगारों का घोंसला कहा जाता है, समझे?
अच्छा, बोलिए।
सत्तर साल पहले मतलब सोने की चिड़िया था, दस साल में मतलब अथी हो गया, बेरोजगार हो गया, वही कहना चाहते हैं ना आप? हैं? और पहले हम एस पी थे दो हज़ार चौदह से पहले, अभी हम भिखमंगा हो गए, बताइए ये कोनो बात है? ये कोनो तर्क से बात कीजिए, ठीक है?
देखिए सत्तर साल की बात हम नहीं हम अभी पैदा हुए थे, मोदी ठीक है।
कब था, कब था ये पता है? सोने की चिड़िया।
मोदी जी जिस तरीके से वादा किए थे दो हज़ार चौदह में, तो क्या लग रहा है वादा पूरा हुआ उनका?
जी बोले थे, एकदम बोले थे तीन सौ सत्तर हटाएंगे, हटा दिए।
दो करोड़ रोजगार देंगे, ये भी बोले।
रोजगार भी मिल रहा है भाई, ऐसा बात नहीं कि नहीं मिल रहा है। रोजगार सिर्फ सरकारी ही नौकरी नहीं होता है, रोजगार मतलब सड़क बन रहा है उसमें जो आदमी काम कर वो भी रोजगार ही होता है, ठीक है। मतलब अब रेलवे में जितना सीट रहे
वगैरह कम करेंगे भी बोले थे, महंगाई कम हुई?
देखिए महंगाई कुछ नहीं, महंगाई जैसे जैसे मतलब अथी बढ़ेगा, ठीक है, ईस्वी बढ़ेगा, देश बढ़ेगा, वैसे वैसे महंगाई बढ़ेगा, ठीक है। कभी एक रुपया भी दाम था, अभी दस रुपया है, कल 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 को बीस रुपया होगा, ठीक है। वो महंगाई
महंगाई अभी आपको कुछ नहीं लग रहा है?
महंगाई है।
पेट्रोल साठ रुपया था, आपको महंगाई से दिक्कत हो रही है, अभी एक सौ दस चला गया, कोई महंगाई नहीं लग रहा है।
सा, साठ रुपये पेट्रोल,
सिलेंडर चार सौ था, आपको दिक्कत था, अभी ग्यारह सौ चला गया, आपको कोई दिक्कत
ना। सुनिए ना सुनिए, दो हज़ार ईस्वी में छत्तीस रुपया पेट्रोल था, ठीक है, दो हज़ार ईस्वी में जब अटल जी की सरकार थी छत्तीस रुपया पेट्रोल था, ठीक है। दो हज़ार चौदह में कितना हो गया? छिहत्तर रुपया। अभी कितना है? दस साल में कितना बढ़ा जे आप बताइए, और उस दस साल में कितना बढ़ा है जे बताइए।
वेतन बढ़ा कि नहीं?
मोदी जी क्या बोले थे? बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार भाजपा सरकार, तो महंगाई हुई कि सस्ता हुआ महंगाई
भाई? जो छत्तीस दूनी छिहत्तर जो था।
ये लोग कह रहे हैं कि महंगाई वहंगाई महंगाई कुछ नहीं है, मोदी जी की पूरा गारंटी चल रही है।
कह लीजिए, पूछ लीजिए कमाते धमाते हैं कि नहीं, नहीं तो पकौड़ा तलना चालू कर दें। कहा कि जो लक्ष्य इस बार रखा गया मोदी जी का, जो बोले चार सौ पार, तो चार सौ पार क्या बोले मालूम है? पेट्रोल चार सौ पार, डीजल चार सौ पार, कड़ुआ तेल चार सौ पार, रिफाइंड चार सौ पार, आटा चार सौ पार। ये बोलिए खरीदने का कैपेसिटी रखे हैं ना?
हाँ जी बिल्कुल रखे हैं,
हाँ, पूरा कैपेसिटी रखे हुए हैं।
पूरा घर गांव खल खलियान जो पूर्वज लोग बनाए हैं ना, जो congress शासन में जो खरीद के बनाए हैं, सब बिक जाएगा इनका, बिक जाएगा।
नहीं नहीं बिकेगा,
ये जो अंग्रेज वाला शासन वाला जो पहने हैं शर्ट पैंट जूता, ये सब बिक जाएगा, सब उतर जाएगा। हाजीपुर वाला केला वाला पत्ता लपेटे पड़ जाएगा, समझे? दुर्भाग्य से अगर दो हज़ार चौबीस में सरकार बनता है ना, तो हाजीपुर में केला का पत्ता भी कम पड़ जाएगा। इतना महंगाई, इतना सीमा चरण पे हो जाएगा। शिक्षा पे कोई बात नहीं, बेरोजगारी पे कोई बात नहीं, रोजगार पे कोई बात नहीं, स्वास्थ्य पे कोई बात नहीं, खाली जुमलेबाजी, खाली लंबा लंबा फेंकेंगे।
कह रहे हैं मोदी जी की गारंटी चल रही है पूरा।
तो गारंटी तो सुनते आ रही है ना भाई, दस साल से गारंटी सुनते सुनते देखिए देखिए कान में जख्म हो गया, कान में जख्म हो गया जुमलाबाजी सुनते सुनते। दस साल से सुने हैं। पी एम से डॉक्टर स्वास्थ्य देगा तब ना, खाली मोदी जी खाली जुमला देते हैं, बढ़िया डॉक्टर देगा तब ना। काहे चालीस में चालीस में चालीस सीट देंगे हम, काम कौन करेगा? चालीस में चालीस सीट काहे दिए हम बिहार के विकास के लिए ना। यहाँ के यहाँ के सोचे, कौन सोचा, कौन विधायक सोचा?
वंदे भारत चल रहा है, बिजली है,
अरे वंदे भारत
सुनिए ना, देखिए हाथी को हाथी को चड्डी पहनाना, मच्छर को लिपस्टिक लगाना और ऐसे ऐसे वक्त तो समझाना मुमकिन नहीं, नामुमकिन है, ठीक है?
ये ये वाला विकास कहाँ से है?
कौन? हाँ यही मोदी जी लाइन है, मोदी जी लाइन है, ना मोदी जी लाइन है।
ये कौन है? लालू जी लाए हैं, लालू जी लाए हैं।
मोदी जी लाए।
कब से चल रहा है?
आप आप खड़े में आप जो इतने बड़े हो गए ना, मोदी जी आपको इतना बड़ा कर देना है, ठीक ना? मोदी जी कर देना इतना बड़ा ना, ना मोदी कर दिए।
congress ने कर दिया तो congress कर दिया नौकरी।
बाबूजी कितना पढ़े हुए थे आपके? बाबूजी कितना पढ़े हुए थे?
हमारे बाबूजी तो जो चटकल में काम करते थे, कतनों पढ़े होंगे, आठवां नौवां पढ़े, आठवां पढ़े होंगे।
कर, कर, पढ़े हुए थे कितना? किसके शासन में, किसके शासन में पढ़े थे पूछिए तो? कौन बनाया था इसरो? कौन लाया कौन लाया एम्स?
हम तो लालू के
कौन लाया? मतलब जो लाने वाला गद्दार हो गया, और जो प्राइवेट कर रहा है उससे ये देशभक्त हो गया। वो सुई का फैक्ट्री जो ला के दिया वो गद्दार हो गया, और जो प्राइवेट कर रहा है वो देशभक्त हो गया वो। ये कौन सा नियम भाई? देखिए इस बार बात होगा शिक्षा पर, ठीक है, इस बार बात होगा बेरोजगारी पर, इस बार बात होगा स्वास्थ्य पर। इसमें ये आप
क्या क्या कह रहे हैं?
अच्छे दिन आने वाले हैं, मोदी जी जाने वाले हैं, समझ गए ना? ये लोग चिल्लाते रहेंगे, मोदी जी जो झोला उठा के आए थे ना, फिर से झोला उठा के गुजरात चले जाएंगे।
अच्छा, कह रहे हैं कि चार सौ पार होगा इस बार।
बस यहाँ बोलने चार सौ पार, उनका चार सौ पार ही बार होवे नहीं करेगा। ये लोग हवा दे रहे हैं खाली बस।
ये जो चार सौ पार का नारा है, बिहार में चालीस सीट पे आंख सबका गड़ा हुआ है। जितना भी सभा का संबोधित कर रहे हैं हमारे आदरणीय आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, आदरणीय अमित शाह जी, देखिए चालीस को सीट उनका नहीं भर पा रहा है। चालीस सीट का बात कर रहे हूँ, बिहार में चालीस को सीट नहीं भर रहा उनका। देख लीजिए आप उठा के, जितना सोशल मीडिया आप ही के द्वारा हम देख रहे हैं, सारा सीट खाली है, सारा सीट खाली है। खाली जुमलाबाजी, खाली लंबा लंबा फेंकेंगे।
क्या कह रहे हैं आप?
पूछिए बेरोजी से।
जैसे डायनासोर लुप्त हो गया ना, उस तरह से विपक्ष भी लुप्त हो जाएगा। किताब में देखना पड़ेगा, भारत में विपक्ष था।
कि डायनासोर। मोदी जी को मोदी जी को दो गो सीट इंदिरा गांधी भीख में दी थी, वो दिन नहीं भूलिए। अपना सांसद को बैठा के, अरे अपना सांसद खड़ा कर दिए, दो गो सांसद भीख में दी थी, वो नौबत नहीं आया, पचपन को सांसद है। अरे अरे सुनिए ना भाई, इंदिरा जी का कार्यकाल देखिए ना भाई, कार्यकाल देखवे नहीं कीजिएगा, कार्यकाल देखवे नहीं कीजिएगा, वो वो नौबत तो नहीं। क्या क्या अरे भाई देख लीजिए, परिवारवाद बोल रहे हैं, ये परिवारवाद बोल रहा है, परिवारवाद परिवारवाद।
परिवार जय शाह का बात कर रहे हैं, जय शाह का बात कर रहे हैं, जय शाह का बात कर रहे हैं, जय शाह का बात।
मोदी का परिवार, मोदी
मोदी का परिवार। देखिए ऐसे ऐसे
तब बरे बरेली से वायनाड कहाँ चल गया? बरेली में जितने दिए।
तब तो गुजरात से मोदी जी बनारस आए थे, गुजरात से मोदी जी बनारस आए थे।
मिनट, ये बोल रहे हैं ना कि मोदी congress मुक्त हो गया डायनासोर की तरफ। एक बात मैं इनको बता देना चाहता हूं कि जितने कांग्रेसी थे सारे के सारे बीजेपी में जो गए हैं, जिस दिन बीजेपी का तख्ता पलट हुआ, अगर एक दिन मारा पलटी तो congress को तो अभी लुप्त होने में टाइम लगा, बीजेपी को एक रात में मुक्त हो जाएगा पूरा भारत, एक रात में मुक्त हो जाएगा भारत।
एक रात में लुप्त हो जाएगा,
जितना कांग्रेसी भरा है जाके, एक बार अगर पलटी मारा तो मोदी कहाँ गया वो तो बात छोड़िए, बीजेपी ही लुप्त हो जाएगा पूरे भारत से, पूरा बीजेपी पूरा साफ एकदम बिल्कुल।
यानी बीजेपी खत्म हो जाएगा। क्या बात कर रहे हैं आप?
इसलिए बोल रहे हैं कि आप खुद देखिए, जिसके ऊपर रेप का केस, मर्डर का केस, चोरी का केस है, अगर उसको बचना है तुरंत बीजेपी में ज्वाइन कर ले, वो पूरा डिटर्जेंट पाउडर की तरह धुल गया। कभी भी देखे हैं पक्ष जो सरकार चला रहा है उसमें किसी भी एक नेता पे ईडी सीबीआई के द्वारा रेड मारा गया हो? कभी भी, कभी भी नहीं।